नमस्कार दोस्तों, Stock Queries के एक और वीडियो में आपका स्वागत करता हूँ। दोस्तों, अभी जो चल रहा है ये सबको मालूम था, लेकिन मैं आपको एक साइकोलॉजी आपके साथ शेयर कर रहा हूँ जो स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टर का होता है। ट्रेडर का तो ऐसे भी मार्केट नहीं है, ठीक है ना। ट्रेडर का शॉर्ट में करने वालों का ट्रेडर बनता है, लॉन्ग में तो नहीं है। लेकिन एक इन्वेस्टर का मैं दुविधा आपको बताता हूँ कि जैसे तीन चार दिन से आपको गिरावट देखने का रहा है, गिरावट कंटिन्यू रहेगा, इसमें भाग जाएँगे। सिंपल सा चीज दिखाता हूँ, देखिए पहले भी मैंने आप लोगों के साथ ये शेयर किया हुआ था, ठीक है। आज के दिन देखिए इसमें मेरा लॉस कितना है आज के दिन, ठीक है, और मेरा जो ओवरऑल प्रॉफिट था वो घटकर कितना हो गया। जहाँ मैं 68% के ओवरऑल प्रॉफिट पे बैठा हुआ था, आज के दिन में घट के सिर्फ 50% रह गया। और आज ये फोर्टीन्थ स्टॉक मेरे पास है, यहाँ पर देख सकते हैं, ये एक पोर्टफोलियो का दिखा रहा हूं मैं। आज के दिन में देखिए किसी में भी मैं ग्रीन में नहीं, किसी भी स्टॉक में मैं ग्रीन में नहीं हूं, सब में मेरे को गिरावट है। तो क्या करना चाहिए मुझे एज ए इन्वेस्टर, मुझे क्या करना चाहिए आप जरा बताइए, या एज ए इन्वेस्टर आप क्या करते? क्या आप माल बेचकर जो बचा कुचा प्रॉफिट है बुक करके लेके चले जाएँगे? यही तो बेवकूफी 90% करते हैं इन्वेस्टर, और बाद में रोते हैं कि यार मेरे को प्रॉफिट नहीं मिला, ठीक है। मैं इसी अपॉर्चुनिटी को लेता हूं, इसको अपॉर्चुनिटी लेता हूं, मैं खरीदारी करता हूं। जैसे देखिए सोनाटा सॉफ्टवेयर में कल ही के दिन मैंने 6 क्वांटिटी ऐड किए हैं, दिख रहा है। सोनाटा सॉफ्टवेयर में कल के दिन मैंने 6 क्वांटिटी ऐड किए हैं। ये टी प्लस वन दिख रहा है 6 क्वांटिटी का। जब आप रेड को एंजॉय नहीं कर पाओगे तो ग्रीन का मजा कहाँ से लोगे, ठीक है ना। जब गिरते हुए मार्केट में बर्दाश्त नहीं करोगे, पेशेंस नहीं रखोगे, तो जब मार्केट बुल वापस बनेगा तो कहाँ से उसको एंजॉय कर पाओगे। फिर जब मार्केट भागने लगेगा तब खरीदने जाओगे। जो चीज आज 100 रुपया में मिल रही है, जो मान लीजिए एक्स वाई जेड शेयर जो मिल रहा है, जब ग्रीन मार्केट होगा तो यही 200 पर लोगे और 200 से 300 जाएगा, आप बेचकर भाग जाओगे। आज 100 में उठाओगे तो 300 होगा तो आपको 200 रुपया का प्रॉफिट मिलेगा। ये माइंडसेट रहना चाहिए, लेकिन इसी में फंस जाते हैं लोग, पेशेंस नहीं है। दूसरा मेरा अप स्टॉक्स का भी मैं देखो आज के दिन मेरा लिटिल चैंप का पोर्टफोलियो, ये भी देखो 70% से डाउन हो, प्रॉफिट डाउन होके सिर्फ 53% प्रॉफिट बचा हुआ है। 20,000 का आज के दिन भी नुकसान है। और मैंने आपको क्या बोला था, 15K का मैं एसआईपी करता हूं। जब प्रीवियस आपको ये शेयर किया था तो 4,85,000 इन्वेस्टेड था, और आज के डेट में, डेट में देख लो कितना है, 5 लाख, पूरा 5 लाख इन्वेस्टेड है, क्योंकि 15,000 रुपया का मैंने एसआईपी किया, ठीक है। और फर्स्ट वीक में ही करता हूं क्योंकि मैं सैलरी बेस्ड एम्प्लॉय हूं, आदमी हूं, जैसे सैलरी आता है मैं अपना पैसा लगा ही देता हूं, ठीक है, वेट नहीं करता हूं मैं। मेरा जब टारगेट है मेरे को 20 साल तक इन्वेस्ट करने का, तो ये तो मार्केट का अपॉर्चुनिटी है यार। ये डे बाय डे की गिरावट जो है, इलेक्शन तक गिरावट है, उठा लो जितना माल इलेक्शन तक उठाना है। इलेक्शन के 10 दिन के बाद वैसे भी रैली पकड़ेगी तो पकड़ नहीं पाओगे तुम।
स्टॉक को खरीदना भी चाहोगे तो पकड़ नहीं पाओगे और उसी में लोग, हाँ उसमें ट्रेडिंग में पैसा बनता है तेजी में। ये अच्छा इन्वेस्टर वो होता है जो इस चीज को एज ए फ्रेंड समझे, इस गिरावट को, इसको अपॉर्चुनिटी ले और आप धीरे धीरे अपना क्वांटिटी इंक्रीज करें। धीरे धीरे क्वांटिटी, मान लीजिए कि एक रूट मोबाइल है, इसमें मेरे पास 50 शेयर है, मैं धीरे धीरे इसमें क्वांटिटी इसी अपर गिरावट में मैं इसमें मान लीजिए 20 क्वांटिटी और मैं ऐड करूंगा, ये मेरे लिए अपॉर्चुनिटी हुआ ना। तो चलिए मैं आपको बताता हूं कुछ स्टॉक जो इस अपॉर्चुनिटी में बेहतरीन स्टॉक है, सबके सब मल्टीबैगर है, आप जाकर चेक कर सकते हैं। मैं बार-बार एक स्टॉक के बारे में, डिफेंस सेक्टर के एक स्टॉक के बारे में बताता हूं मैं आपको, zentech, ठीक है ना। डिफेंस सेक्टर में अब zentech पर मैंने सेपरेट वीडियो भी बनाया हुआ है। देखिए मैंने जब यहाँ पर प्राइस था तो भी मैंने वीडियो बनाया था, मैं बोला था यहाँ पर खरीदारी मत कीजिएगा, ये, ये पॉइंट पे आने दीजिए, ये हमारा खरीदारी का पॉइंट है, ये हमारा बाइंग जोन है। और देखिए अब आ गया है, दिख रहा है, ये रेड कैंडल को टच कर दिया आज के दिन में। हो सकता है कि इलेक्शन के पीरियड तक ये ग्रीन कैंडल को भी टच कर दे, ठीक है, कोई बात नहीं, हम एक क्वांटिटी एक यहां पर उठाएंगे, कुछ क्वांटिटी यहां पर उठाएंगे, हो सकता है 700 के पास भी आ जाए, कोई बात नहीं, हम इस क्वांटिटी ऐड करते जाएंगे zentech में, हम क्वांटिटी ऐड करेंगे, ठीक है, हम क्वांटिटी ऐड करेंगे इसमें। आप दो महीना चार महीना के बाद देखोगे कि फिर वापस बाउंस बैक करके अपने प्रीवियस हाई के पास ही आएगा। और अगर मैं पहले बताया हूं, zentech में इन्वेस्ट करने का सोचिए अपने बच्चों के फ्यूचर के लिए, अपने रिटायरमेंट के लिए, पंद्रह साल तक इन्वेस्ट कीजिए एसआईपी के थ्रू, बहुत बड़ा पैसा बना कर देगा। मैं वेट कर रहा हूं, ठीक है, मैं इस बाइंग जोन में मैं अपना खरीदारी स्टार्ट करूंगा, मैं इस बाइंग जोन में अपना खरीदारी स्टार्ट करूंगा। तो पहला स्टॉक हुआ zentech, पैसा तैयार रखिए, धीरे धीरे माल उठाना शुरू कीजिए। दूसरा स्टॉक है Tata Elxsi, ठीक है, Tata Elxsi में मैं सबसे ज्यादा sharemarket में पिछले पांच साल से इन्वेस्ट करना शुरू किया, सबसे ज्यादा प्रॉफिट जो बुक किया हूं उसमें से एक कंपनी ये भी है Tata Elxsi। मैं प्रॉफिट बुक कर चुका हूं दस हजार प्लस पे जब ये था, फिर वापस अपने बाइंग प्राइस पे आया हुआ है, मंथली सपोर्ट के पास आया हुआ है। मैंने ऑलरेडी इस मंथ में इसके अंदर अपना दो लाख से ऊपर का पहुंचा दिया, मैं आपको दिखाऊंगा किसी दिन अपने थर्ड पोर्टफोलियो में, और एग्जैक्ट अपने सब मंथली सपोर्ट के पास आकर कंसोलिडेट कर रहा है, ठीक है। मैं इसी में क्वांटिटी बिल्ड करूंगा, क्या होगा, ज्यादा से ज्यादा थोड़ा सा नीचे जाएगा, कोई बात नहीं, मैं क्वांटिटी बिल्ड करूंगा, क्योंकि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में अगर आप फ्यूचर देख रहे हैं तो इंडिया में दो कंपनियों के बारे में सोचिए, एक Tata Elxsi के बारे में और एक केपीआईटी। इसमें आपको अपॉर्चुनिटी मिले तो आंख बंद करके पैसा लगाइए, केपीआईटी में या Tata Elxsi में। मैं Tata Elxsi में पहले से इन्वेस्टेड हूं, इसीलिए इसमें मैं क्वांटिटी बिल्ड करूंगा, ना कि ये भी खरीद लूंगा। ये खरीदना बेवकूफी वाला चीज होगा। कोई एक कंपनी, एक सेक्टर की एक कंपनी पकड़िए, ठीक है, सेक्टर रन करेगा, सारी कंपनियां रन करेगी। तो मैं एआई के फील्ड में Tata Elxsi में हूं, आज भी प्रॉफिट पे बैठा हूं, आठ गुना प्रॉफिट पे बैठा हूं, ठीक है।
दूसरी, तीसरी कंपनी है मेरा Naukri info edge Naukri dot com के जाने जाते रिज़ल्ट इसके अच्छे आए हुए हैं और ये देख सकते हैं अपवर्ड मोमेंट पकड़े हुआ है। इतनी गिरावट के बाद भी देख रहे हैं इस स्टॉक में कोई कमी नहीं आ रहा है, कोई बात नहीं, धीरे धीरे अप ही करके जाएगा। और ये मदर कंपनी है, मदर, मैं बोलता हूं कि अपने फ्यूचर के लिए, अपने बच्चों के लिए इसमें पंद्रह से बीस साल तक इन्वेस्टेड रहिए। इसके अंदर से बहुत सारी कंपनियां टूट टूट के नई नई कंपनियां बनेंगी और अल्टीमेटली प्रॉफिट ही देगी आपको। Naukri डॉट कॉम माल उठाए हुए हैं तो इसके अंदर अपॉर्चुनिटी मिले तो और भी क्वांटिटी बिल्डअप कीजिए, ठीक है। चौथी कंपनी मेडिकल फ़ील्ड की Divis लैब। Divis लैब पे मैं बार बार बोल रहा हूं कि माल उठाना स्टार्ट कर दीजिए लोग। ये बार बार चार हजार इकतालीस सौ के पास अपने आप को जाकर रेसिस्टेंट फेस कर रहा है। एक बार इसके ऊपर निकाला फिर ये बहुत ऊपर जाएगा। अभी देखिए वापस अपने सपोर्ट जोन के पास आ रहा है। ये लाइन सपोर्ट जोन है, यहाँ पर खरीदारी बनती है, ठीक है। यहाँ पर माल उठाया बनता है। क्वांटिटी अगर पहले दस लिए हुए हैं, पांच क्वांटिटी इस एरिया में बिल्ड कीजिए, हो जाएगा आपका पंद्रह क्वांटिटी, और उस क्वांटिटी के हिसाब से फिर वापस आपको प्रॉफिट देगा ये Divis लैब मेरा चौथा कंपनी मेरी पसंद का, जिसमें आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्ट कर सकते हैं, ठीक है, जिसमें आप क्वांटिटी बिल्ड कर सकते हैं। चौथा Relaxo. Relaxo में देखिए, Relaxo के दिन आज के दिन रिजल्ट आने वाला है। ये इसका सब monthly support, lower support zone है और इतने मंथ का कंसोलिडेशन है और इतनी मार्केट में गिरावट के बाद भी देखिए प्राइस इसका डाउन नहीं जा रहा, ठीक है ना। आज इसका रिजल्ट भी आने वाला है, प्राइस इसका डाउन नहीं जा रहा है, तो आप इसमें माल उठाना शुरू कर दें। इसके अंदर अपसाइड मोमेंट बहुत ज्यादा बचा हुआ है और ये बहुत अच्छा पैसा अगर यहां से निकल गया, ठीक है, 880 के ऊपर से निकल गया, ये देखिए 880 के ऊपर से निकल गया तो एक बहुत बड़ा पैसा आपको बनाकर दे सकता है। डाउन साइड इसके अंदर लिमिटेड है क्योंकि ये मंथली सपोर्ट है इसका, सात सौ साठ रुपया मंथली सपोर्ट है इसका, और 880 के ऊपर से निकला, जो कि पहले हम लोग 880 रुपया पर ही बार बार सपोर्ट ले रहा था। यहाँ पर देखिए सपोर्ट लिया, सपोर्ट लिया, सपोर्ट लिया और यहाँ पर फाइनली ब्रेक डाउन करके हम आए थे, 880 के ऊपर निकला, जो कि अल्टीमेटली 200 डेज के मूविंग एवरेज के ऊपर होगा, तो फिर आपको एक बहुत अच्छा दे सकता है, यहाँ से डबल भी बना सकता है, क्योंकि बहुत बहुत पहले इसका हाई बना हुआ था। और पांचवी company Deepak Nitrite, chemical field की सुपरस्टार, ये मेरा सेकंड स्टॉक है जिसके अंदर मैंने हाईएस्ट प्रॉफिट बुक किया हुआ है और अभी भी मैं बना हुआ हूं। अभी मैंने फ्रेश एंट्री इस सब एरिया में मैंने लिया है, फ्रेश एंट्री मैंने अपने क्वांटिटी बिल्ड करना शुरू किया हूं इस एरिया में, ठीक है ना। तो आप भी मत ऐसा ही कीजिए, नीचे अगर गलती से भी अगर नीचे आता हुआ नजर आए तो अब इसमें क्वांटिटी बिल्ड कीजिए, ठीक है ना, क्वांटिटी बिल्ड कीजिए Deepak Nitrite. जिस दिन इसके ऊपर छब्बीस सौ रुपया के ऊपर जाकर क्लोज होना शुरू हुआ, ये बहुत जल्द रॉकेट बनेगा और बहुत जबरदस्त प्रॉफिट कमा कर देगा दोस्तों। हो सकता है आप मेरे बात से एग्री ना करते हो, आपका अपना चॉइस है, मैं अपना, मैं कोई टीचर नहीं हूं, मैं जो प्रैक्टिस करता हूं वही आपके साथ शेयर कर रहा हूं, क्योंकि मैं खुद ही एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हूं, तीन तीन पोर्टफोलियो अपना मेंटेन करता हूं, अपने दोस्त लोगों का भी पोर्टफोलियो मेंटेन करता हूं मैं, और साथ में ट्रेड भी करता हूँ जब भी मुझे ट्रेड की अपॉर्चुनिटी मिलती है। अभी मैं ट्रेड नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मुझे अभी ट्रेड की अपॉर्चुनिटी नहीं मिल रही है। मैं एफएनओ में ट्रेड नहीं करता हूँ, मैं सिर्फ कैश मार्केट में ट्रेड करता हूँ, ठीक है। और मैं लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हूं तो मैं अपना एसआईपी के थ्रू इन्वेस्ट करता हूं, ठीक है। अभी मैं इलेक्शन के टाइम पर और इसमें क्वांटिटी मैं अपना बिल्ड करना शुरू करूंगी, या जैसे जैसे मेरे पास पैसे होते जाएंगे मैं इसमें बिल्ड करता जाऊंगा। लेकिन मेरा सिलेक्शन रेडी है, ऐसा नहीं है कि मैं उस टाइम पर सर्च करने जाऊंगा कौन सी कंपनी, मैं कोई नई कंपनी नहीं सेलेक्ट करूंगा। जिस कंपनी में पहले से इन्वेस्टेड हूं उसी कंपनी में अपॉर्चुनिटी या उसी कंपनी में मैं अपनी क्वांटिटी बिल्ड करूंगा, ठीक है ना। Thank you दोस्तों।